2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में दिल्ली में एनडीए के उनतालीस घटक दलों की बैठक हुई। एक ही लक्ष्य था और वो लक्ष्य था 2024 में एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बने। तमाम गठबंधन के साथी दलों ने जो है अपनी अपनी बात को कहा, चाहे वो एकनाथ शिंदे हो, दूसरी तरफ अजीत पवार हो, रामविलास पासवान के बेटे चिराग पासवान हो या रामविलास पासवान के भाई पशुपति पारस हो, दुष्यंत चौटाला, एआईडीएमके की तरफ से पन्नीरसेल्वम, इन सब ने अपनी अपनी बातें रखी और उन्होंने कहा कि 2024 में एनडीए एक बार फिर से सरकार बनाएगा। देश का भरोसा एनडीए पे है क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जिस तरीके से लोकप्रियता न सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में बढ़ी है और एनडीए जो है वो गरीब, शोषित और पीड़ित लोगों के लिए काम कर रहा है, उससे लोगों के अंदर मोदी सरकार को लेकर विश्वास बढ़ा है। हम सबको एक साथ मिलकर चुनाव लड़ना होगा, लेकिन इतना आसान नहीं है 2024 का लोकसभा चुनाव जैसे 2014 या 19 के लोकसभा चुनाव थे। भारतीय जनता पार्टी के सामने चुनौती बहुत है। उन चुनौतियों में सबसे बड़ी चुनौती यह है कि अपोजिशन पार्टी यानी कि सभी विपक्षी दलों ने मिलकर एक अलायंस बना लिया है, उसका नाम रखा है इंडिया और स्लोगन भी दिया है। 2024 का जो चुनाव है वो एनडीए वर्सेस इंडिया का होगा, यानी कि एक तरफ विपक्षी दल होंगे और दूसरी तरफ सत्ता दल। अपोजिशन ये मानकर चल रहा है कि ज्यादा से ज्यादा सीटों पर एक कैंडिडेट उतारा जाए विपक्षी दलों का, जहां पे भारतीय जनता पार्टी या उनके समर्थक दल चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी की भी कोशिश ये है कि किसी भी तरीके से आप एक होकर लड़िए और एक दूसरे की सहायता कीजिए, आप आपस में मनमुटाव ना हो। सीधा इशारा जो है वो चिराग पासवान और पशुपति पारस को लेकर था। आपकी आपसी लड़ाई का नुकसान जो है वो 2024 के लोकसभा चुनाव में नहीं होना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी ने स्ट्रेटेजी अपनाई 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर। उन्होंने पहले ही ये भांप लिया कि महाराष्ट्र, बिहार और उत्तर प्रदेश में विपक्षी दलों की ताकत जो है वो बढ़ रही है। उसके लिए भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेटेजी ये रही कि विपक्षी दलों को तोड़ो और भारतीय जनता पार्टी के साथ जोड़ो। महाराष्ट्र में शिवसेना के को तोड़ा, एनसीपी को तोड़कर अलग किया, अजीत पवार को अपने साथ लाए और ज्यादातर विधायक और सांसद जो हैं वो अजीत पवार के, के साथ हैं। शिवसेना के ज्यादातर सांसद और विधायक जो हैं वो एकनाथ शिंदे के साथ हैं और इसीलिए आज दोनों नेता यहां पर थे।
साथ ही साथ उत्तर प्रदेश और यूपी में भारतीय जनता पार्टी ने ओबीसी और दलित वोट बैंक की जातीय समीकरणों को समझते हुए आ, काम किया और उपेंद्र कुशवाहा को जो है नीतीश कुमार की पार्टी से तोड़ा, उनको साथ लेके आए। जीतन राम मांझी को महागठबंधन से बाहर लेके आए बिहार से। साथ में उनकी कोशिश ये भी है, चिराग पासवान को जिस तरीके से वो अपने साथ लेके आए हैं, चिराग पासवान 2020 के चुनाव से एनडीए से बाहर थे, वो नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए बाहर गए थे। लगातार वो जो है कई बार भारतीय जनता पार्टी और नीतीश को लेकर निशाना साधते रहे, लेकिन जब नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी से अलग होके आरजेडी के साथ सरकार बनाई, चिराग की नजदीकियां जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी के साथ बढ़ती चली गई, लेकिन उसको अमली जामा जो है वो अब से चार दिन पहले पहनाया गया। अमित शाह से उनकी मुलाकात होती है, उसके बाद जेपी नड्डा से मुलाकात होती है और उसके बाद वो एनडीए में शामिल होते हैं। इसी तरीके से ओम प्रकाश राजभर को भी जो है लाया गया, क्योंकि वो ओबीसी वोट बैंक के एक अच्छे खासे प्रभाव वाले नेताओं में माने जाते हैं, पूर्वी उत्तर प्रदेश में उनको लाया गया। उसके बाद जो है भारतीय जनता पार्टी ने दारा सिंह चौहान, जो भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ के समाजवादी पार्टी में गए थे 2022 के विधानसभा चुनाव में, उनको लेकर आए कि ओबीसी वोट बैंक जो है वो जुड़े और साथ ही साथ संजय निषाद वो उनके साथ है। यानी कि भारतीय जनता पार्टी जो है जातीय समीकरणों को साध कर जो है 2024 के चुनाव में जाना चाहती है। उनको मालूम है कि विपक्ष अगर एकजुट हो जाए तो ऐसे में छोटे-छोटे दल जिनका जमीन पर प्रभाव है, कुछ ही क्षेत्रों में हो, लेकिन उनके वोट जो है अलग-अलग क्षेत्रों में ज्यादा हो, उसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को जो है लोकसभा चुनाव में मिले। इसी तरीके की रणनीति के तहत जो है भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में काम कर रही है। चुनौतियां बहुत हैं, विपक्षी एकता को कैसे जो है वो उससे लड़ाई लड़ी जाए, विचारधारा के नाम पर हो या अन्य मुद्दे हो, भारतीय जनता पार्टी अपने कोर इश्यूज को लेकर पूरी तरीके से आश्वस्त है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने के जो तीन कोर इश्यूज थे उनमें से दो कोर इश्यूज जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी ने पूरे कर दिए। धारा 370 जम्मू कश्मीर से हटा दी है, राम मंदिर का निर्माण जो है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से शुरू हो गया है और 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले राम मंदिर का निर्माण भी हो जाएगा। और यूसीसी यानी कि समान नागरिक संहिता, इसको लेकर भी कयास अब लगाए जा रहे हैं, क्योंकि विधि आयोग जो है उस पर काम कर रहा है, लोगों से राय ले रहा है, अलग-अलग लोगों से, अलग-अलग स्टेक होल्डर से राय ली जा रही है। ये माना जा रहा है कि 24 के चुनाव से पहले समान नागरिक संहिता बिल को जो है वो अमली जामा पहना दिया जाएगा कानूनी रूप से। तो भारतीय जनता पार्टी का कोर इश्यूज भी वो पूरे कर रहे हैं। दूसरी तरफ गरीब शोषित लोगों के के लिए जो वेलफेयर स्कीम है, गरीब कल्याण की जो उनकी योजना है वो भी चला रहे हैं। लेकिन एक फ्री बीज जो है, जो अपोजिशन पार्टीज ने अब अपना लिया है कि कुछ लोगों को चुनाव में वादे कीजिए, कुछ ऐसी चीजें कीजिए जिससे लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट हों। ये भारतीय जनता पार्टी के सामने चुनौती है। इन्हीं चुनौतियों को लेकर ये बैठक हो रही थी और इस बैठक का नतीजा अब देखना ये होगा कि क्या भारतीय जनता पार्टी और एनडीए अपने आप को किस तरीके से जो है विपक्षी दलों के आप सामने पेश करता है, क्योंकि 24 की लड़ाई बहुत महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि अगर 24 में भारतीय जनता पार्टी जीतती है तो तीसरी बार सरकार बनेगी और 2014 के मुकाबले में भारतीय जनता पार्टी ने 2019 में जो है वो ज्यादा सीटें जीती थी। 2014 में दो सौ बयासी सीटें जीती थी तो 2019 में 303 सीटें जीती थी भारतीय जनता पार्टी ने। अब भारतीय जनता पार्टी ने टारगेट रखा है कि साढ़े तीन सौ से ज्यादा सीटें जो है वो अकेले दम पे जीते और 400 सीटें जो है वो अपने सहयोगी दलों के साथ मिलकर जो है 2024 के लोकसभा चुनाव में जीते। लेकिन कहना बहुत जरूरी है कि विपक्षी दल जो है वो इस पूरी बीजेपी की मुहिम को रोकना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि किसी तरीके से जो है एक बार फिर से गठबंधन की सरकार जो है वो बने और उसमें लीडर कौन होगा, नेता कौन होगा, प्रधानमंत्री कौन होगा, ये बाद में तय किया जाएगा। लेकिन सबसे पहला काम है पीएम मोदी के जो चुनावी रथ है उसको कैसे रोका जाए। ये सारी चीजें जो है विपक्षी दल तो चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एनडीए भी अपनी रणनीति बना रहा है 24 को लेकर और लगातार एनडीए का कुनबा जो है वो बढ़ता भी जा रहा है।